नमस्कार, आप सभी का स्वागत है आपके अपने चैनल एग्जाम अड्डा फाइव स्टडी पर। आज की सबसे बड़ी खबर है आप सभी युवा साथियों के लिए। उनहत्तर हज़ार अड़सठ सौ छात्रों को नियुक्ति देने के मामले में अब सब कुछ स्पष्ट हो चुका है शिक्षा मंत्री जी के हवाले से। इक्यावन हज़ार नई प्राइमरी पर अब सब कुछ स्पष्ट हो चुका है शीशे की तरह। यूपी बीएड 2022 में आप लोग कैसे प्रवेश पा सकते हैं, वो भी निःशुल्क। यूपी टेट रिजल्ट को लेकर महाघोषणा हो चुका है। पूरी जानकारी इस वीडियो के माध्यम से आप सभी को मिलने जा रही है, तो आप लोगों से रिक्वेस्ट है आप लोग अंत तक जरूर जुड़े रहिएगा। तो उससे पहले अभी तक आप लोगों ने अपना चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप लोग अपना channel exam Adda five study subscribe कर लीजिए, आइकन बेल प्रेस कर लीजिए, ऑल वाला नोटिफिकेशन ऑन कर लीजिए। हमारे संस्थान के द्वारा जो हमारे निर्धन असहाय हमारे जो भाई बहन हैं, लगातार उनकी मदद हमारे संस्थान के द्वारा किया जाता है। तो उसी अनुरूप में हमारे संस्थान ने निर्णय लिया है कि इस बार जो यूपी बीएड 2022 में प्रवेश लेने वाले इच्छुक जो उम्मीदवार हैं, इच्छुक छात्र हैं, अगर हमारे संस्थान में एडमिशन लेना चाहते हैं, अगर वो लोग एससी या एसटी से बिलोंग करते हैं तो हमारे संस्थान में निःशुल्क उन सभी अभ्यर्थियों का एडमिशन होगा। लेकिन शर्त यह है कि आप लोगों को यूपी बीएड एंट्रेंस एग्ज़ाम देना होगा और साथ में परसेंटेज का भी बाध्यता है। आप लोगों का जो परसेंटेज होना चाहिए एससी और एसटी हमारे भाइयों बहनों का, वो 50% से ऊपर आपका ग्रेजुएशन में होना चाहिए। तो आप लोग आवेदन कीजिए, हमारी टीम से संपर्क कीजिए। तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में व्हाट्सएप ग्रुप का लिंक दिया गया है, आप लोग उस लिंक के माध्यम से जुड़ सकते हैं और हमारी टीम से संपर्क कर सकते हैं। और जो हमारे जनरल के भाई बहन हैं, ई डब्ल्यू एस के भाई बहन हैं, उनके लिए भी विशेष ऑफर है। बीस हज़ार में आप लोगों का दोनों साल बीएड कराया जाएगा हमारे संस्थान के द्वारा। बस शर्त उनका यह है कि आप लोगों को बीएड एंट्रेंस एग्ज़ाम देना होगा और साथ में आप लोगों की जो योग्यता होनी चाहिए ग्रेजुएशन में पचपन प्लस होनी चाहिए। तो आप लोग हमारे संस्थान के माध्यम से जुड़िए और आप लोग पहले आओ पहले पाओ का नारा बुलंद है, तो आप लोग लगातार जुड़ते जाइए। और अगर आप लोग चाहते हैं तो लिंक नीचे दिया गया हो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, आप लोग उस व्हाट्सएप लिंक के माध्यम से जुड़िए और एडमिशन अपनी सुनिश्चित कीजिए।
उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती की बात की जाए तो कल शिक्षा विभाग के जितने भी बड़े बड़े अधिकारी हैं और शिक्षा मंत्री जी की बड़ी बैठक हुई और उसके बाद शिक्षा मंत्री जी पत्रकारों को संबोधित करते हुए स्पष्ट कर दिया कि जो उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती का मामला है, कोर्ट में अभी भी फंसा हुआ है। वहाँ से जैसे ही कोई भी डिसीज़न आएगा, तुरंत उस पर हम कार्रवाई करते हुए नियुक्ति पत्र देने का काम करेंगे। और एक बात उन्होंने और स्पष्ट किया कि हमारे तरफ से सरकार के जो सरकारी अधिवक्ता हैं, वो हर एक बहस में मौजूद रहेंगे और सरकार की भी प्राथमिकता रहे कि जितने भी बेसिक विभाग के जितने भी मामले हैं, जल्द से जल्द सभी को समाधान किया जाए, जल्द से जल्द सभी को सॉर्ट आउट किया जाए। तो सब मिलाकर यही है कि आप लोगों का जो मुद्दा है सरकार के समक्ष है, सरकार इस पर भी गंभीर है। और आज लगभग 12 बजे आप लोगों ने ट्विटर अभियान अपना ट्रेंडिंग कराने का मन बनाया है, तो आप लोग अधिक संख्या में जुड़े। और आइए बात करते हैं उत्तर प्रदेश में नई प्राइमरी शिक्षक भर्ती को लेकर। तो नई प्राइमरी शिक्षक भर्ती को लेकर कल जैसा आप सभी जानते हैं, सोशल मीडिया पर चल रहा खबर कि छात्र और शिक्षक का अनुपात बराबर बताया गया है, तो उससे आप सभी को घबराने की ज़रूरत नहीं है। यही सरकार, योगी जी की सरकार सुप्रीम कोर्ट में कही थी कि एक इक्यावन हज़ार एक सौ बारह पद रिक्त हैं और आप लोग मानिए पिछले पाँच सालों में कोई भी नई शिक्षक भर्ती नहीं आई है। हर साल लगभग 10 से पंद्रह हज़ार शिक्षक रिटायर होते हैं, तो इस अनुरूप आप लोग देख लीजिए तो लगभग पचहत्तर हज़ार ऐसे शिक्षक हैं जो बेसिक शिक्षा विभाग से रिटायर हो चुके हैं और इक्यावन हज़ार एक सौ बारह पद उधर। और अड़सठ हज़ार पाँच सौ की भर्ती हुई, उसमें लगभग तेईस हज़ार अभी भी रिक्त पद हैं। तो सब मिलाकर आप लोग एक काम कीजिए कि आरटीआई लगातार आप लोग सरकार से मांगिए, बेसिक शिक्षा विभाग से और सरकार से भी, और उनसे मांगिए कितने पद सरकारी विभाग में शिक्षकों के पद खाली हैं प्राइमरी के, तो आप लोगों के समक्ष ज़रूरी आंकड़ा आ जाएगा। और आप लोग सरकार के मंत्री, और यहाँ तक मेरा रिक्वेस्ट है आप लोगों से कि आप लोग मुख्यमंत्री जी से सबसे पहले मिलने का निर्णय लीजिए। मुख्यमंत्री से कोशिश कीजिए कि आप लोग मुख्यमंत्री से ज़रूर मिलिए और शिक्षा मंत्री जी के ऊपर आप लोग लगातार निरंतर दबाव बनाते रहिए, तभी उत्तर प्रदेश में नई प्राइमरी शिक्षक भर्ती आने वाली है। अब बात करते हैं यूपी टेट रिजल्ट के बारे में। तो यूपी टेट का रिजल्ट जो है आठ तारीख को अपलोड हो जाएगा। नौ तारीख को आप लोग सुबह मॉर्निंग में बारह बजे के आसपास आप लोग देख सकते हैं वेबसाइट पे। तो आप लोगों के लिए सुनहरा अवसर है कि आप लोग हमारे संस्थान के माध्यम से अगर बीएड करना चाहते हैं तो जुड़िए और निःशुल्क एडमिशन आप लोग एस सी एस टी वाले उम्मीदवार ले सकते हैं और जनरल की फ़ीस बीस हज़ार रखी गई है हमारे संस्थान के माध्यम से। तो ये थी महत्वपूर्ण जानकारी। ऐसे जानकारी के साथ आप लोग निरंतर हमारे चैनल के साथ जुड़े रहिए। इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दीजिए।